श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगी कि पशुपति व्रत की पूजा विधि कैसे की जाती है। संपूर्ण पूजा विधि बताऊंगी। थाली में क्या-क्या होना चाहिए, यानी कि सुबह की थाली में क्या-क्या होना चाहिए। देखिए, सुबह और शाम की थाली दोनों ही आपसे शेयर करूंगी। वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिए और मैंने किस तरह से पूजा की है वह भी मैं आपको बता रही हूँ। तो सबसे पहले आपको थाली बता देती हूँ, थाली में क्या-क्या सामग्री लगेगी। तो देखिए, सबसे पहले आपको सुबह उठना है, स्नान करना है और आपको घर की पूजा कर लेनी है और आपको सुबह में ये पूजा करनी है। आप सुबह कोई भी समय पूजा कर सकते हैं, मंदिर में जाके करनी है और एक ही शिवालय में करनी है, याद रखिए। और देखिए, यहाँ पे थाली लेके जानी है। थाली में आपको घर से सामग्री लेके जानी है। सामग्री थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में रखें ताकि यही सामग्री आपको शाम में यूज हो सके। बची हुई सामग्री से ही आपको शाम की पूजा करनी है। तो देखिए, यहाँ पे मैंने थाली में सभी सामग्री बना के रखी हुई है, लगा के रखी हुई है। तो आप देख सकते हैं पंचामृत है और यहाँ पे इस तरह से मैंने छोटी सी कैन ली हुई है, उसमें मैंने पंचामृत रखा हुआ है। तो यहाँ पर थाली में मैंने देखिए हल्दी कुमकुम रखी है, सिंदूर रखा है, अक्षत रखे हैं और चंदन रखा है, सफ़ेद चंदन रखा है, गुलाल, अबीर और जो कि भांग धतूरा आपको जो भी मिल जाए, जैसे नॉर्मल पूजा होती है वही सामग्री होती है। एक मैंने आटे का दीपक लगाया है, घी की बाती रखी है, गोल वाली बाती रखी है, लौंग और सुपारी रखी है। घर का आप जो कि पानी लेके जा सकते हैं, जैसे कि आप अपने घड़े या कलश का पानी घर से लेके जाइए। इससे क्या है, पितृदोष या वास्तु शांति घर की होती है। तो कलश में आपको जल लेके जाना है। यहाँ पे सफ़ेद फूल रख लीजिए, गेंदे के फूल रख लीजिए, जो भी आपको मिले, मौली रख, रख लीजिए। और जैसे कि आपको जनेऊ होता है, जनेऊ रख लीजिए, इत्र जरूर रख लीजिए, माचिस रख लीजिए, धूप रख लीजिए, कपूर रख लीजिए और बेलपत्र रख लीजिए। देखिए, बेलपत्र आप सोमवार के एक दिन पहले ही तोड़कर रख लें। सोमवार को बेलपत्र नहीं तोड़े जाते हैं, इस बात का आप जरूर ध्यान रखें। शमी पत्र रख लीजिए। इस तरह से आपको अक्षत रख लेने हैं, अक्षत थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में रख लीजिए। पंचामृत अगर ना हो सके तो आप दूध भी अर्पित कर सकते हैं। तो बस यही सामग्री होती है जो शिव जी को अर्पित की जाती है। प्रसाद रख लीजिए कुछ भी। मैंने सुबह की पूजा में सिर्फ मिश्री रखी हुई है। इस तरह से आपको सामग्री ले जानी है। तो देखिए, यहाँ पे मैं मंदिर में आई हूँ, मंदिर में मैं थाली लेकर आई हूँ। इस तरह से आपको जल से, देखिए मैंने एक कैन में एक्स्ट्रा जल भर के रखा है ताकि मैं जल से भगवान जी को अच्छे से स्नान करा सकूँ। देखिए, अगर आपके पास बेलपत्र नहीं है तो शिव जी को जो भी बेलपत्र अर्पित हो तो आप उसको ले लीजिए और उसको थोड़ा सा पानी से धोकर फिर से शिव जी को अर्पित कर सकते हैं, क्योंकि बेलपत्र मिलना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो अगर आपके पास संभव हो तो आप मंगा लीजिएगा। तो देखिए, इस तरह से मैंने शिव जी की जितनी भी श्रृंगार था वो थोड़ा सा मैंने पानी से उनको थोड़ा सा स्नान करा दिया है और यहाँ पे मैंने तांबे के कलश से जल चढ़ाया है, शिव जी को चढ़ाया है, शिव सुंदरी, और जो कि यहाँ पे तांबे का जो पात्र है, कलश है, उसमें भी आपको जल चढ़ाना है। तो इस तरह से आपको जल अपनी तरफ करके चढ़ा सकते हैं। तो इस तरह से आप जल अर्पित कीजिए। अभी मैं पंचामृत अर्पित कर रही हूँ। पंचामृत हमेशा स्टील के बर्तन में ही लेके जाएं या फिर चांदी के बर्तन में। तांबे के कलश या बर्तन में आप पंचामृत या दूध ना रखें। तो देख सकते हैं इस तरह से मैंने पंचामृत से स्नान कराया। पंचामृत में दूध, दही, घी, शहद, चीनी, गंगा जल मिला के मैंने इनको स्नान करा दिया शिव जी को। इस तरह से मंत्रों का जाप करते रहें। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम सच्चे मन से पूजा करेंगे तो आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी। तो देखिए पशुपति व्रत है ना, 5 सोमवार किया जाता है। किसी भी सोमवार से आप यह व्रत कर सकते हैं। बहुत ही मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाला होता है, बहुत ही शुभ होता है, आपकी हर इच्छा पूरी होती है। तो इस तरह से मैं 5 सोमवार व्रत कर रही हूँ। तो इस तरह से देखिए मैंने शिव जी को क्लीन कर दिया। देखिए स्नान कराने के बाद पानी से थोड़ा सा क्लीन कर लीजिए। अगर आपके वहाँ पे पानी मिलता है तो उससे आपको क्लीन कर लेना है, भगवान जी को आपको साफ कर लेना है। देखिए यहाँ पे मेरे पास सफ़ेद चंदन है, मैंने हाथों पे घिसा और देखिए इस तरह से आपको हाथों पे घिसने के बाद 3 जो उंगली है आपकी, देखिए 3 उंगलियों से आपको इस तरह से बनाना है। थाली में आप दक्षिणा जरूर रखें। त्रिकुंड बनाना है, मैं इस तरह से त्रिकुंड बना रही हूँ और देखिए इस तरह से आप हाथों से कर लें और ये बहुत ही अच्छा होता है। तो इस तरह से आपको इस तरह से मिला देना है। देखिए आप चाहे तो ओम बनाएं, चाहे तो आप तिलक करें, कुछ भी आप अर्पित कर सकते हैं। शिव जी तो श्रद्धा भाव के जो कि भूखे होते हैं, उनको आप श्रद्धा से, सच्ची भावना से, विश्वास से पूजा करेंगे तो शिव जी बहुत ही जल्दी प्रसन्न होते हैं। तो देखिए अब मैं अष्टगंध ले रही हूँ। अष्टगंध जो है पीला अष्टगंध आता है, लाल अष्टगंध, पीला अष्टगंध। वैसे पीला अष्टगंध आता है, लाल चंदन आता है, तो लाल चंदन भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने देखिए अष्टगंध और चंदन मिला के थोड़ा सा पानी डाल के ओम बनाया है, शिव जी के ऊपर अर्पित कर रही हूँ। कलश की भी आपको पूजा करना है और इस तरह से जो कि नाग देवता बने हैं उनकी भी आपको पूजा करना है। और ये देखिए अशोक सुंदरी का भाग, इसको अशोक सुंदरी का भाग कहा जाता है। तो एक तरफ है गणेश जी का भाग और एक तरफ है कार्तिकेय जी का, और बीच में अशोक सुंदरी जो कि शिव जी की पुत्री हैं, उनका जो भाग है उसमें आपको सिंदूर, हल्दी, कुमकुम अर्पित करना है। कार्तिकेय जी और शिव जी, गणपति जी को भी अर्पित करना है। शिव जी को सिंदूर बिल्कुल भी हल्दी अर्पित ना करें, इस बात का आप ध्यान रखें। अष्टगंध से, चंदन से आप पूजा कीजिए। तो इस तरह से देखिए जलाधारी की भी आपको पूजा कर देनी है। तो इस तरह से मैंने शिव जी को गुलाल लगाऊंगी। देखिए इस तरह से गुलाल अर्पित कर रही हूँ, अबीर अर्पित कर रही हूँ और देखिए अक्षत अर्पित कर रही हूँ। अक्षत बिल्कुल अखंड होना चाहिए, इस बात का आप ध्यान रखें। और अक्षत आपको सभी जगह चढ़ानी है। देखिए मैं इस तरह से शिव जी के जो माता पार्वती का हस्त कमल है वहाँ पे मैंने तिलक किया और अक्षत चढ़ाए हैं।
तो अक्षत आपको अशोक सुंदरी के भाग पर भी चढ़ा देना है। तो सभी जगह आप अक्षत चढ़ा दें, अक्षत जो है टूटे हुए नहीं होना चाहिए। अब देखिए इस तरह से मेरे पास मौली थी, जनेऊ था, वो भी मैंने शिव जी को अर्पित कर दिया है। इत्र ज़रूर लेके जाएं, शिव जी को इत्र ज़रूर लगाइए। अशोक सुंदरी जो भाग है वहाँ पे भी आपको इत्र लगाना है। देखिए मेरे पास मदार के यानी आंकड़े के फूल थे, वो भी मैं शिव जी को अर्पित कर रही हूँ। आपके पास जो भी फूल हो अर्पित कीजिएगा। और देखिए गुलाब की भी कुछ पंखुड़ियाँ हैं, अशोक सुंदरी पर भी मैं अर्पित कर रही हूँ, शिव जी को अर्पित कर दूँगी। आपके पास गेंदे के कोई भी आपके पास फूल हो शिव जी को अर्पित कर दीजिए। इस तरह से मंत्र का जाप करते हुए मैं शिव जी को फूल अर्पित कर रही हूँ। यहाँ पे देखिए मैंने बेलपत्र लिया है और दोस्तों ये मेरे घर के ही बेलपत्र हैं, मैं घर से ही लेकर आई थी। आपका, आपके साथ मैंने वीडियो शेयर किया है बेलपत्र को घर में लगाना कितना शुभ होता है। तो इस तरह से मैं शिव जी को बेलपत्र अर्पित कर रही हूँ। आपके पास जितना संभव हो सके, चाहे तो आप 5, 7, 9, 11, 108 बेलपत्र अर्पित कर सकते हैं। तो देखिए पशुपति व्रत हो चाहे तो श्रावण सोमवार हो, श्रावण में आप कभी भी आप शिव जी को बेलपत्र अर्पित कर सकते हैं। देखिए एक बेलपत्र आपको अशोक सुंदरी भाग पर अर्पित करना है। तो इस तरह से देखिए मैं थोड़ा सा बनाने वीडियो बनाने के चक्कर में थोड़ा सा भूल गई हूँ। तो इस तरह से आप ज़रूर अशोक सुंदरी की जो भाग है ना वहाँ पे बेलपत्र ज़रूर चढ़ा दीजिए। तो यहाँ पे देखिए सुपारी और जो कि अगर आपके पास पान है और जो कि मैंने लौंग है, लौंग भी अर्पित कर दी है। इस तरह से अब मैं दीपक जलाऊंगी और मीठे में आप मिश्री ज़रूर चढ़ा दीजिए, शक्कर मिश्री जो भी हो आप अर्पित कर दीजिए। सभी जगह मैंने अर्पित कर दी। तो इस तरह से देखिए आपको धूप दिखा देनी है और दीपक लगा देना है। दीपक संभव हो सके तो घर से ही लेकर जाएं आटे का दीपक, और दीपक के नीचे आप थोड़े से अक्षत और फूल रख दीजिए, उसके ऊपर आप दीपक लगाइए। दीपक कभी भी खाली नहीं रखना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। तो देखिए इस तरह से शिव जी की पूजा हो गई। सच्चे मन से आप शिव जी से प्रार्थना कीजिए कि मैंने पशुपति व्रत 5 सोमवार व्रत रखने की संकल्प लिया है, मेरे व्रत आप पूर्ण कीजिएगा, मेरा साथ दीजिएगा। तो इस तरह से आप अपनी मनोकामना बोलकर इस तरह से आरती कर लें, कपूर से आरती कर लें, देखिए दीपक से आरती कर लें, किसी से भी आप आरती कर लीजिए। अपनी मनोकामना पूरी करने के लिए कहिए भगवान को और भगवान आपकी मनोकामना ज़रूर पूरी करेंगे। देखिए शिव जी की पूजा करने के बाद आपको नंदी जी की पूजा ज़रूर करनी है, इस बात का आप ध्यान ज़रूर रखें। वैसे ही आपको नंदी जी की पूजा करनी है और उनको भी आपको तिलक करना है, जल चढ़ाना है, तिलक करना है, बेलपत्र चढ़ाना है और अक्षय चढ़ाने हैं। इस तरह से अष्टगंध चढ़ाइए, सभी चीज़ें आप चढ़ा दीजिए और उनकी आपको पूजा करनी है। तो इस तरह से मैंने नंदी जी की भी पूजा कर ली है। तो इस तरह से आपको पूजा करके घर आ जाना है। बहुत ही सरल पूजा होती है शिव जी की। तो दोस्तों देख सकते हैं इस तरह से मैंने पूजा कर ली है।
अब मैं घर जाती हूँ। तो दोस्तों शाम की पूजा कैसे की जाती है इसका भी वीडियो मैं आपसे शेयर करूँगी। ये पार्ट वन में मैंने वीडियो बनाया है, पार्ट टू देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगी, नहीं तो आप मेरे चैनल पर जाकर आप देख सकते हैं पार्ट टू। तो आप शाम की पूजा विधि में क्या प्रसाद रखना है, कितने दिए बनाने हैं, कैसे मैं पूजा कर रही हूँ, तो वो सारी विधि आपको मैं बताऊँगी। इस तरह से आपको पूजा करनी है। तो चलिए दोस्तों, अगर आपको व्रत में कुछ भी समझ में नहीं आता है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर ज़रूर दूंगी। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो ना तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार दोस्तों।